चेहरे को खूबसूरत बनाने की यदि कोई ऐसी जादुई चीज़ की तलाश में है जिसके पहले बार के इस्तेमाल से चेहरा हो जाए गोरा, खूबसूरत, बेदाग, मुहासे, एक्ने, फोड़े फुंसी की समस्या बिल्कुल ही समाप्त हो जाए, चेहरे पर झाइयाँ, झुर्रियाँ, पिगमेंटेशन, ये सारी प्रॉब्लम को दूर करे, आपकी त्वचा से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करने वाला एक ऐसा जादुई पैक का वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों, जिसमें दो अलग-अलग तरह की रेमेडी बताने वाली हूँ। सबसे पहले एक बहुत बेहतरीन हम बनाने वाले हैं स्क्रब, जो कि हमारी त्वचा में से सारे डेड सेल को रिमूव करेगा, प्राकृतिक तरीके से हमारी त्वचा को ब्लीच करेगा। टमाटर, आपको यहाँ लेना एक टमाटर का रस। आपको पता होगा टमाटर जितना ज़्यादा हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है, उससे कई गुना ज़्यादा हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए, हमारी त्वचा को हेल्दी बनाने के लिए टमाटो जूस फ़ायदेमंद है। एक चम्मच आपको यहाँ लेना है कॉफ़ी। कॉफ़ी जो होती है वो बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट भी है। चाहे आप बालों की बात कर लीजिए, चाहे स्किन की बात कर लीजिए, दोनों के लिए कॉफ़ी बहुत बेनिफिशियल होती है। कॉफ़ी जो होती है एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण हमारे चेहरे पर यदि मुहासे, एक्ने या फोड़े फुंसी की समस्या है तो उसे दूर करती है। मुहासों से उत्पन्न होने वाले बैक्टीरिया को खत्म करेगी कॉफ़ी। रंग को गोरा करेगी, चेहरे के दाग धब्बों को हटाएगा टमाटर का रस। आपकी स्किन को हेल्दी बनाएगा टमाटो जूस। साथ ही साथ स्किन को टाइट करने के लिए, रंग को गोरा करने के लिए यहाँ पर मैं लूँगी राइस फ्लोर, चावल का आटा। यदि आपके पास राइस फ्लोर नहीं है, चावल का आटा पिसा हुआ नहीं है, कोई बात नहीं, जिस चावल का इस्तेमाल खाने के लिए करते हैं आप उसी चावल को ग्राइंडिंग जार में डालकर ग्राइंड करके छान कर उसका पाउडर बना लीजिए। थोड़ा फाइन पाउडर बनाइएगा, बहुत मोटा-मोटा ना बनाएं, नहीं तो फिर बाजार से खरीद लीजिए। हल्के हाथों से चेहरे, गर्दन, हाथ, पैरों पर इस कॉफ़ी के पैक को, ये जो मैंने स्क्रब तैयार किया है, इसे स्क्रब करना है, ब्रश से नहीं लगाना है, हाथों की मदद से लगाना है, मसाज करते हुए लगाना है, ताकि चावल के जो बारीक बारीक से दाने होते हैं, कण होते हैं, वो आपकी त्वचा में से सारे डेड सेल को रिमूव करे। जब डेड सेल रिमूव होते हैं तो अपने आप त्वचा पर गोरापन आता है, हमारे स्किन में चमक आती है। साथ ही साथ चावल में एक ब्यूटी विटामिन होता है, विटामिन बी सिक्स, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ हमारे स्किन को जल्दी लूज़ नहीं होने देता है चावल का आटा। सभी एज ग्रुप वाले इस तरह से अपने चेहरे की, अपने हाथ पैरों की केयर कर सकते हैं। आपकी उम्र कम है तब भी करें, आपकी उम्र ज़्यादा है तब भी आप मेरे बताई हुई इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। आपको पहले बार में ही रिजल्ट समझ में आने लगेगा कि वाकई में स्किन में चमक आई है। सारी टैनिंग रिमूव होगी, कालापन रिमूव होगा।
तो स्क्रब को 10 मिनट तक लगे रहने दीजिए, तब तक कि आप पैक बना लीजिए। इसके बाद स्क्रब करने के बाद जब हमारी त्वचा में से सारे डेड सेल रिमूव हो गए हैं, उसके बाद आपको बनाना है एक पैक। एक ऐसा पैक जो स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, आपके स्किन को हाइड्रेट करेगा, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, हेल्दी, ग्लोइंग और यूथफुल बनाकर रखेगा। चार चम्मच मुल्तानी मिट्टी लिया है, छोटी चम्मच भर कर लिया है। इस पैक को मैं थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ ताकि चेहरे, गर्दन, आप इसे हाथ पैरों पर भी ज़रूर लगाएं। मुल्तानी मिट्टी हमारे स्किन को ठंडक देती है, हमारे स्किन को टाइट करती है, हमारी त्वचा के हर तरह के दाग धब्बों को ख़त्म करती है, हमारे स्किन को ज़्यादा एक्सेस ऑयली होने से भी बचाती है। इसके बाद आपको यहाँ पर लेना है मुल्तानी मिट्टी के साथ आप यहाँ पर ले सकते हैं गेहूँ का आटा ले सकते हैं, बेसन ले सकते हैं या फिर आप मेरे जैसे चावल का आटा भी ले सकते हैं। दो चम्मच मैंने यहाँ पर फिर से चावल का आटा डाला है। मुल्तानी मिट्टी थोड़ा ज़्यादा ली है मैंने इस पैक को बनाने के लिए। मुल्तानी मिट्टी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है हमारे स्किन के लिए। अब इसमें डालेंगे हम शहद, ज़रूर डालें शहद दोस्तों। शहद जो होता है हमारे स्किन को हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है, साथ ही साथ शहद हमारी स्किन को पोषण देता है, नरिश करता है, हमारी स्किन को अंदर से हेल्दी और ग्लोइंग बनाता है। हनी एक बड़ा चम्मच भरकर, आप चाहें तो दो चम्मच भी डाल सकते हैं, तो एक चम्मच आप शहद ज़रूर डालें दोस्तों। शहद जो होता है दाग धब्बों को तेज़ी से हटाने का काम करता है, साथ ही साथ हमारी त्वचा में से सारे ड्राइनेस की समस्या को भी दूर करता है, एक एंटी एजिंग की तरह काम करता है। तभी तो त्वचा पर जल्दी रिंकल्स नहीं आते जब भी हम लोग शहद का पैक लगाते हैं। तो मुल्तानी मिट्टी, शहद, राइस फ्लोर, सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है आपको, ताकि आपकी स्किन को हाइड्रेशन भी मिल सके, त्वचा पर बहुत अच्छी चमक भी आ सके। तो इस जादुई पैक को आपको ज़रूर बनाना है, सभी उम्र वाले इसे बनाएं। पंद्रह मिनट लगा कर रखना है ताकि आपके स्किन अच्छी तरह से हेल्दी हो सके और ये पैक अपना काम कर सके। यहाँ पर मिलाना है अब आपको बेसन, बेसन ज़रूर मिलाएं। बेसन हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को लाइटन और ब्राइटन करता है। सभी तरह की त्वचा वालों को बेसन सूट करता है, साथ ही साथ हमारे स्किन के लिए बेसन बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसीलिए तो पुराने समय से ही बेसन का इस्तेमाल किया आता जा रहा है स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बनाने के लिए। अब यहाँ पर डालेंगे आप दूध, कच्चा दूध डालें, बहुत अच्छा होता है। दूध में जो लैक्टिक एसिड होता है ना, वो हमारे रंग को साफ करता है, हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, साथ ही साथ हमारी स्किन को अंदर से हेल्दी भी बनाता है। एक क्लींजर के जैसा काम करता है, हमारी त्वचा में से छुपी हुई सारी गंदगी को भी बाहर निकालता है। अच्छी तरह से फेंट लिया। देखिए मैंने इस पैक को बहुत ज़्यादा ही बनाया है ताकि बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिल सके। बस अब इसे लगाइए।
पूरे चेहरे, गर्दन पर आपको लगाना है, हाथों पर भी आपको इसे लगाना है। पंद्रह मिनट लगा के रखें। स्किन की केयर करने से, स्किन केयर से तुरंत ही रिज़ल्ट दिखाई देने लगता है। हम लोग के पास टाइम नहीं रहता, हम लोग स्किन केयर नहीं करते, बाज़ार का बना हुआ Facepack खरीद लाते हैं। कभी सोचिएगा उसमें कितने केमिकल प्रिजर्वेटिव रहते हैं, तभी तो वो ख़राब नहीं होता। हमारा घर का बना हुआ पैक दो दिन में ख़राब हो जाता है। तो आपको फ्रेश बनाना है और फ्रेश लगाना है। रखी हुई केमिकल वाली चीज़ों का इस्तेमाल स्किन के लिए और बालों के लिए बिल्कुल भी नहीं करना है। सभी लोग इसका इस्तेमाल करें, गर्ल्स बॉयज़ ज़रूर करें, लड़कों को भी इसे ज़रूर लगाना चाहिए, उनको भी चेहरे पर बहुत ज़्यादा मुहासे फोड़े फुंसी हो जाते हैं। और आजकल तो सभी अपने आप को खूबसूरत दिखाना चाहते हैं और दिखना भी चाहिए, क्यों नहीं अपने आप को मेंटेन करना चाहिए। गर्दन पर, नेक पर ज़रूर लगाएं। अक्सर ऐसा होता है हम लोग अपने चेहरे की त्वचा का ध्यान रखते हैं और नेक पर वो पैक नहीं लगाते हैं, जिससे बहुत जल्दी हमारी गर्दन की त्वचा खराब होने लगती है, लूज़ होने लगती है, रिंकल्स दिखाई देने लगते हैं। पूरे हाथों पर लगाएं। देखिए मेरी बेटी ने कोहनी पर भी बहुत अच्छा कॉफ़ी वाला ये स्क्रब किया था, जिसे उसने वॉश नहीं किया है और बस उसी के ऊपर ही लगा रही है इस पैक को, और बढ़िया अच्छा थोड़ा सा मसाज करते हुए लगाएं। हाथों में थोड़ा ब्रश से लगाने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए फटाफट आप अपने हाथों से इसे लगाएं। पंद्रह मिनट तक आप इसे ऐसे ही छोड़ें। अपने लिए सप्ताह में दो बार इतना वक्त ज़रूर रखें। ब्यूटी पार्लर जाने का ना समय रहता है और ना ही हम इतना पैसा खर्च करना चाहते हैं, तो कम पैसा खर्च करके भी हम अपनी सुंदरता को, खूबसूरती को निखार सकते हैं और अपने खूबसूरती पर चार चांद लगा सकते हैं। तो बढ़िया अच्छा इसे लगा कर रखें दोस्तों। और इसके अलावा थोड़ा खाने पीने का ध्यान रखें। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए ताकि हमारी स्किन को हाइड्रेशन मिल सके, नहीं तो बहुत ज़्यादा सूखेपन के कारण भी, डिहाइड्रेशन के कारण भी हमारी स्किन रफ होने लगती है, उसकी चमक खोने सी लगती है। हेल्दी फूड लें, विटामिन सी युक्त कोई भी फल खाएं, आंवला खाएं, ऑरेंज खाएं, जो भी हो कोई एक फल हमें ज़रूर खाना चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियां खाएं, सैलेड खाएं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।